किसान भाइयों का देशी जमींदार चैनल पर फिर से स्वागत है। तो किसान भाइयों, जो आज हम बात करने वाले हैं वो है सल्फर के बारे में। सल्फर की कमी से आपकी फसलों में क्या नुकसान हो सकता है, उसके लक्षण आपको क्या दिखाई देंगे और उसकी कमी होती क्यों है और प्राकृतिक तरीके से आप उसको कैसे पूरा कर सकते हैं, ये आज हम बात करने वाले हैं जो हमारा जागरूकता अभियान भाग पांच है उसके अंतर्गत। तो किसान भाइयों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जो भाग वन है उसमें हम बात करेंगे पौधों के जरूरी पोषक तत्व कौन से कौन से हैं और सल्फर का उसमें क्या स्थान है और क्या जरूरत है। तो किसान भाइयों, पौधों के सत्रह जो मुख्य पोषक तत्व हैं उनको मुख्य रूप से दो भागों में बांटा है, मैक्रो और माइक्रो। मैक्रो जिनकी ज्यादा मात्रा में जरूरत होती है, माइक्रो जिनकी कम मात्रा में जरूरत होती है। इसके ऊपर हमने एक वीडियो बनाया हुआ है, वो ऊपर लिंक आया है, उसके ऊपर क्लिक करके आप उसको देख सकते हैं। मैक्रो में हमने फिर से दो भागों में बांटा था, मिट्टी से प्राप्त होने वाले और हवा से प्राप्त होने वाले। हवा से प्राप्त होने वाले कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, उसके लिए आपको कुछ डालने की जरूरत नहीं होती, वो प्रकृति अपने आप उनको मुहैया करवाती है पौधों को, आपकी फसल को। मिट्टी से प्राप्त होने वालों में थे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटासियम, जो हम पहले वीडियो हैं उनमें बता चुके हैं। आज जो हम बात करने वाले हैं वो है सल्फर के बारे में। और जो माइक्रोन्यूट्रिएंट से मिट्टी से प्राप्त होने वाले उनमें है boron, chlorine, copper, iron, manganese, molybdenum और निकल, जिंक। तो किसान भाइयों, आज हमारा जो मुख्य विषय है वो है सल्फर के ऊपर। तो एक और जानकारी दे देता हूं, सल्फर प्राकृतिक रूप से हमारी मिट्टी के अंदर विद्यमान होता है और जो मुख्य खनिज हैं उनमें दसवें जो नंबर पर इसका खनिज जो मिट्टी के अंदर इसकी मात्रा पाई जाती है। तो भाग दो में बात करेंगे हम पौधों में सल्फर की जरूरत क्या होती है और मात्रा कितनी होती है। तो जो सल्फर है ये पीले रंग का होता है और नेचुरल रूप में, प्राकृतिक रूप में ये पाया जाता है। और जो सल्फर है वो पौधों की जैविक क्रियाओं को पूरा करने में सहायता करता है, जैसे नाइट्रेट करता है वैसे ही सल्फर करता है। दूसरा, ये ज्यादा मात्रा में सल्फर की जरूरत जिन फसलों में होती है वो है तेल और जो सरसों वगैरह की, जो तिल की फसल होगी, सरसों की फसल होगी, जिनमें ज्यादा तेल की जरूरत होती है और जिनमें ज्यादा तीखापन होता है। जो ये जो गुण होते हैं मेनली सल्फर की वजह से ही आपकी फसलों में आते हैं। तो पौधों में सल्फर का जो जरूरत है वो है पत्तियों में क्लोरोफिल जो होता है, जिसके सहायता से पौधे अपना भोजन भोजन बनाते हैं, वो जो है पूरा क्लोरोफिल जो है बनकर तैयार सल्फर की मदद से बनकर तैयार होता है। दूसरा है प्रोटीन, अमीनो एसिड, तेल एवं विटामिन का जो निर्माण होता है वो भी सल्फर की अगर पूरी मात्रा है तो ही हो पाता है। आगे है दलहनी फसलें जिनकी जड़ की जो ग्रंथियां बनती हैं वो भी सल्फर की मदद से ही पूर्ण रूप से उनका विकास होता है।
आगे है गंधक की उपस्थिति में ही पौधों में नाइट्रोजन और फास्फोरस की अवशोषण जो क्षमता है, उनको एब्जॉर्ब करने की क्षमता है वो बढ़ती है। अगर सल्फर की जो है क्वांटिटी अगर कम है तो नाइट्रेट और जो फास्फोरस का एब्जॉर्प्शन होता है जो पौधे ग्रहण करते हैं वो भी कम हो जाता है। आगे है सल्फर अमीनो एसिड का जो मुख्य सहायक होता है, तभी जो हमारी फसलें हैं वो नाइट्रेट और अदर जो एब्जॉर्बिंग जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जरूरी पोषक तत्व हैं, उनका पूर्ण रूप से एब्जॉर्प्शन हो पाता है। और सरसों, लहसुन, प्याज आदि की फसलों में इसका जो सल्फर की वजह से रंग और गंध और तीखापन जो हम पहले बता चुके हैं वो आते हैं। अगर वो नहीं रहता है तो आपकी फसलों की कीमत मार्केट में अच्छी नहीं मिलती। तो आगे है पौधों में सल्फर की कमी के लक्षण आपको क्या देंगे। तो सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो है पौधों में सल्फर की कमी से जो पत्तियां हैं वो सबसे पहले प्रभावित होती हैं और उनका रंग पीला पड़ना स्टार्ट हो जाता है। दूसरा यह है कि पौधों में अगर सल्फर की कमी रहेगी तो जैसे कि मैं पहले बता चुका हूं, फास्फोरस और नाइट्रोजन का भी एब्जॉर्प्शन नहीं कर पाएंगे पौधे और पौधे की जो हाइट है वो कम रह जाएगी। आगे है जो आपका जो फसल है उनमें जो दाने हैं, जो दाना जो बनता है सरसों वगैरह में, तिल का जो दाना है वो पूरा नहीं बन पाएगा, साइज कम रहेगा और उसके अंदर ऑयल का कंटेंट भी कम रहेगा, जिससे फसल का जो उत्पादन है वो भी कम होगा, क्योंकि दाने का साइज छोटा रहेगा तो उसका वेट कम होगा, वेट होगा तो उत्पादन कम होगा। दूसरा ये है कि क्वालिटी कम होगी, क्वालिटी कम होगी तो ऑटोमेटिकली जो आपका जो मार्केट में फसल का जो भाव लगना है वो कम लगेगा, जिसकी वजह से आपको जो है नुकसान भी उठाना पड़ेगा। तो आगे हम बात करते हैं जो लक्षण का जो दूसरा एक मुख्य है वो पत्तों में, ये मक्का का मैंने एक उदाहरण दिया है जिसमें पत्ते पीले और जलने स्टार्ट हो जाते हैं, ये भी सल्फर की कमी से ही आपको पौधों में देगा। दूसरा ये है जो तीन स्टेज दिखाई है जिसमें सल्फर की कमी जैसे जैसे बढ़ती जाती है ऐसे ही जो पीलापन है वो पौधों के पत्तों में आपको दिखाई देना शुरू हो जाता है। अब है कि आपको कमी को पता चल गया है तो उसके बाद हमें यह भी पता होना चाहिए कि जो सल्फर को जो पौधे ग्रहण करते हैं वो कैसे। तो जो सल्फर को जो ग्रहण करने का तरीका है पौधों का वो है सल्फेट के रूप में। जैसे नाइट्रोजन को पौधे डायरेक्टली नाइट्रोजन के रूप में ना लेके नाइट्रेट के फॉर्म में एब्जॉर्ब करते हैं, ऐसे ही सल्फर को भी पौधे सल्फेट के रूप में लेते हैं। थोड़ी बहुत क्वांटिटी है जिसको पौधे डायरेक्ट पत्तों के माध्यम से एब्जॉर्ब करते हैं, बट वो ना के बराबर है। तो जो मुख्य रूप से जो एब्जॉर्प्शन है वो मिट्टी से ही हो पाता है और मिट्टी में पौधे जड़ों के माध्यम से उसको एब्जॉर्ब करते हैं। अब बात आती है मिट्टी में जो है ये कैसे आता है। ये जो पौधों का जो यूरिन वगैरह होता है उसके माध्यम से भी आता है, ऑर्गेनिक मैटर जिसको हम बोलते हैं। दूसरा है हवा के अंदर विद्यमान जो लंबे टाइम तक पड़ा रहने से सल्फेट खादों में जो है उसके रूप में भी आता है और एटमॉस्फेरिक जो डिपोजिशन है सल्फर का वो भी सब मिलके सल्फेट के रूप में मिट्टी में विद्यमान हो जाता है और उसको पौधे रूट जो हमारे जो हेयर्स होते हैं, बाल जो जड़, जड़ों के जो बाल होते हैं उनके माध्यम से एब्जॉर्ब करके पौधे पौधों जो ग्रहण करके उसमें न्यूट्रिशन की मात्रा को पूरा करते हैं।
तो उसके बाद है, अगर कमी थी तो हम सल्फर की मात्रा को पूरा कैसे करते हैं। सबसे पहले सल्फर के काफ़ी जो सहायताएं, जो, जो इसका जो बेनिफिट है वो मैं बता चुका हूं। उसमें एक और भी है, अगर सल्फर हमारी मिट्टी का पीएच अगर कम है और ज़्यादा है तो उसको भी जो सही लेवल में लाने में सहायक होता है। एक चीज़ और बता देता हूं, जो पीएच की जो ज़रूरत होती है, पीएच, पीएच बोलते हैं एसिडीय है या अम्लीय है, जो इस तरह का एसिडिक है या बेसिक है। जीरो से लेके चौदह के बीच में एसिड का जो है मात्रा पाई जाती है, उसके अंतर्गत जीरो से सात तक है तो एसिडिक है और उससे ऊपर सात से चौदह वाले को बेसिक बोला जाता है। तो जो सब्जी की जो फसलें होती हैं उसमें पीएच का लेवल मुख्य रूप से आपको 5.8 और 6.8 के बीच में मिलेगा। यूजुअली जो जितनी भी हमारी फसलें होती हैं साढ़े पाँच से लेके सात के बीच में अगर आपकी फसल का जो मिट्टी का जो पीएच है अगर वो है तो ही पूर्ण रूप से जो न्यूट्रिशन है उसका एब्जॉर्प्शन हो पाता है। तो इसलिए आप अपनी मिट्टी के पीएच का जांच जरूर करवाइए। इसके लिए मैं बार-बार आपको बोलता रहता हूं, क्योंकि अगर पीएच को ही आप बैलेंस कर लेंगे तो जो प्राकृतिक रूप से जो फसल जो हमारी मिट्टी के अंदर जो न्यूट्रिशन होता है उसको पौधा ग्रहण कर लेता है। तो केचुआ खाद अगर आप अपने खेत में डाल रहे हैं तो उसमें जो है सल्फर की पूर्ति हो जाती है। साथ में आपको नाइट्रेट जो नाइट्रोजन होती है वो भी केचुआ खाद में माध्यम जो अवेलेबल होती है वो भी जो है सल्फर की पूर्ति करने में सहायक होती है। दूसरा है मुर्गा पालन जो किसान भाई करते हैं तो वहां से जो वेस्ट निकलता है उसको आप इधर उधर ना डाल के अपनी फसलों के अंदर डालिए, वो बहुत ही ज्यादा न्यूट्रिशन देती है आपकी फसलों को, नाइट्रोजन भी देती है, फास्फोरस भी देती है, इवन कैल्शियम भी मुर्गा पालन से निकलने वाला जो वेस्ट होता है उसके अंदर विद्यमान होता है। आगे है सूखी हुई घास, मतलब जो हम पराली वगैरह जला देते हैं उसको जलाने के बजाय अगर उसको काट के तोड़े के रूप में अगर रख के थोड़े दिन एक दो साल उसको डिकम्पोज होने के बाद अगर फसल में डालते हैं तो जितने भी न्यूट्रिशन होते हैं वो सारे पूर्ति लगभग हो जाती है। तो इसलिए इस तरह की जो हमारे जो वेस्ट होता है उसको ना जला के हम उसको रखते हैं तो बहुत ही सहायक होता है। आगे है सल्फर की कमी वाले खेत में अगर जिप्सम का उपयोग आप करते हैं साल में एक बार तो आप जो न्यूट्रिशन की कमी है उसको पूरा कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, इसी के साथ जो आज का सेशन है वो समाप्त होता है। आप अगर इस वीडियो को अगर आपको पसंद आया है तो आप अपने किसान भाइयों से शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। इसी के साथ हम आज का सेशन समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।